नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि कई बार आपने अपनी पासबुक में या अपने अकाउंट स्टेटमेंट में कुछ इस तरह की एंट्री देखी होगी, एक्सेस डेबिट इन SB और Excess CR in SB. आइए हम इसके बारे में जानते हैं कि ये क्या है। देखिए, होता क्या है कि स्टेट बैंक में कुछ ट्रांजैक्शन एक महीने के अंदर आपके फ्री होते हैं, जो आप Cash deposit करवा सकते हो, cash withdrawal ब्रांच या एटीएम में करवा सकते हो। लेकिन एक लिमिट के बाद जब भी आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो बैंक आपसे कुछ charges करता है। जनरली पर ट्रांजैक्शन, एक्सेस पर ट्रांजैक्शन के बैंक पचास रुपये प्लस जीएसटी जो कि अठारह परसेंट है, तो फिफ्टी नाइन रुपीज़ की एक एंट्री आपके अकाउंट में शो होती है डेबिट की। अब टाइम टू टाइम sbi में अलग-अलग सर्कुलर निकलते रहते हैं कि कितनी लिमिट है पर, पर मंथ या पर ईयर फ्री ट्रांजैक्शन की, कैश ट्रांजैक्शंस की। आप हमेशा sbi इस तरह के कोई ना कोई नोटिस निकालता रहता है, पब्लिक नोटिफिकेशन या उनकी ऑफिशियल ट्विटर या फेसबुक हैंडल पर, जहां पर आप दे वेरीफाई कर सकते हैं कि प्रेजेंटली कितने ट्रांजैक्शन, कैश ट्रांजैक्शंस या डिपॉजिट ट्रांजैक्शंस आप फ्री कर पाएंगे एक महीने के अंदर। अब होता क्या है कि जब आप स्टेटमेंट देखते हो तो आपको कुछ इस तरह की एंट्रीज दिखेंगी। ये देखिए, excess credit in SB. Excess credit का मतलब ये हो गया कि आपने अपने saving account में जो लिमिट थी Cash deposit करने की, उसको एग्जिट किया है। यानी कि ये जो स्टेटमेंट मैं शो कर रहा हूँ, इन्होंने एक पहली बार किया तो फिफ्टी नाइन रुपीज़ का चार्ज कटा, जो कि फिफ्टी रुपीज़ प्लस जीएसटी होता है। अब मान के चलिए अगर इन्होंने डेबिट किया होता, यानी कि विड्रॉल किया होता, अब जैसे ये जब लिमिट विड्रॉल, तब लिमिट विड्रॉल की एक्सिट हो जाएगी तो लिखा आएगा exceed DR in SB. तो ये देखिए इनके पाँच सौ नब्बे रुपये कटे हैं, क्योंकि हो सकता है कि सिस्टम ने एक साथ ही उनके दस ट्रांजैक्शन के पैसे काटे हों। फ्रेंड्स, जनरली बैंक ये चाहता है या गवर्नमेंट ये चाहती है कि आप कैश, कैश ट्रांजैक्शन ना करें, आप जहाँ तक हो सके डिजिटल ट्रांजैक्शंस करें, यूपीआई को यूज़ करें, फंड ट्रांसफ़र करें, एनईएफटी करें, आरटीजीएस करें। आप कैश ट्रांजैक्शन ना तो डिपॉजिट करें ना cash withdrawal करें, सिर्फ ट्रांसफ़र करेंगे तो आपको इस तरह की एंट्री से आप काफ़ी हद तक बच जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरा वीडियो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें बैंकिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।